हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो यहाँ पर इस वीडियो में आप देखने वाले हैं B S versus P L O, मतलब the blacksmith versus M A प्लोविडिन के बीच जो फैन कोर्ट ई सी एस टी टेन का फोर्टीन मैच खेला जाने वाला है कल दोपहर को ढाई बजे इंडियन टाइम के अनुसार। मतलब यहाँ पर देखिए twenty second April two thousand twenty two का ये मैच खेला जाने वाला है। तो यहाँ पर हम इस मैच का प्रीव्यू देखेंगे, साथ ही साथ कौन-कौन से सब्जेक्ट में हम बात करने वाले हैं एक बार देख लीजिए। यहाँ पर वेदर कंडीशन क्या रहने वाला है, जो कि बहुत ही वाइटल थिंग्स है इस वीडियो में, क्योंकि यहाँ पर वेदर को समझना आपके लिए बहुत बड़ी बात है टीम बनाने से पहले। साथ में यहाँ पर पिच रिपोर्ट हम देखेंगे, बॉलिंग पिच या बैटिंग पिच कैसा होता है, यहाँ पर कौन-कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर अच्छे चॉइस हो सकते हैं। उसके साथ आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे ग्रैंड लीग्स में आप कौन-कौन से प्लेयर को ले सकते हो, आपके लिए कौन से प्लेयर रिस्की पिक रहने वाला है, कौन से प्लेयर आपके लिए बिल्कुल सेफ पिक रहने वाला है। टॉस रिपोर्ट के साथ पूरे मैच का यहाँ पर एनालिसिस करेंगे हम। तो चलिए वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखिए, एक एक बात यहाँ पर हमने आपको डिटेल में समझने वाले हैं। तो आप एक बार मिस कर जाओगे तो आपके लिए टीम बनाने के समय बहुत ही प्रॉब्लम आने वाले हैं, तो इसलिए हम कह रहे हैं कि वीडियो पूरा का पूरा देखिए। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बात और बता दूं कि देखिए जो फाइनल टीम्स हम देते हैं, जिसके साथ हमने लगातार टी टेन I P L सारे मैचों में क्लीन स्वीप कर रहा हूँ, वो टीम्स अगर आपको चाहिए तो आप अभी के अभी आपको टेलीग्राम पर ज्वाइन होना पड़ेगा। आप जाइए टेलीग्राम पर सर्च कीजिए at the target fantasy लिख के, वहाँ से आप आसानी से ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपको लिंक चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएंगे, तो लिंक में क्लिक करके आप आसानी से वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। तो देर किस बात की, अभी के अभी जाइए और तुरंत ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए यहाँ पर मैच की बात करें, Vasil Levski national sports academy Sofia Bulgaria में ये मैच होने, होने वाले हैं। यहाँ पर वेदर कंडीशन आप एक बार देख लीजिए, हर एक मैच में यहाँ पर एक ही इशू हो रहा है कि स्नोफॉल आ रहा है, मतलब आउटफील्ड वेट हो जाते हैं, गीला हो जाते हैं और मैच कैंसिल हो जा रहा है। तो इसलिए आपको यहाँ पर वेदर कंडीशन पहले समझना पड़ेगा। आप जाओ गूगल पर सर्च करो कि बुल्गारिया में ये वाला जो ग्राउंड है इसका नाम लिखो पहले गूगल पर, वहाँ पर आप सर्च करके आसानी से खुद ही देख सकते हो। नहीं तो आपको अगर मतलब टॉस से पहले का न्यूज़ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ ज्वाइन हो जाओ, वहाँ पर हम डाल देते हैं। अगर मैच होगा या बटन होगा या कोई भी न्यूज़ आए तो हम वहाँ पर डाल देते हैं, तो आपको वहाँ से न्यूज़ मिल जाएंगे। तो ये इशू यहाँ पर रहने वाले हैं, तो इसलिए आपको थोड़ा समझ के यहाँ पर इन्वेस्ट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, बैटिंग फील्ड पिच रहने वाला है। स्क्वायर बाउंड्री यहाँ पर बहुत ही छोटा है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि टी टेन लीग्स में ज़्यादातर क्या होता है, ज़्यादा रन स्कोर होने के लिए, ज़्यादा इंटरटेनमेंट देखने के लिए, ज़्यादा चौका छक्के देखने के लिए बाउंड्री छोटा कर दिया जाता है। तो यहाँ पर भी कोई मतलब उस उसकी कोई बदलाव नहीं है, सेम चीज़ रहने वाला है। स्क्वायर बाउंड्री यहाँ पर बहुत ही छोटा रहने वाला है, हाई स्कोरिंग ग्राउंड है। एवरेज को देख लीजिए यहाँ पर 80 से 100 तक, मतलब 80 तो नहीं है, 90 से 100 तक यहाँ पर स्कोर जाता है हर मैच में ही। फास्ट इनिंग्स का स्कोर की हमने बात कर रहा हूँ। लास्ट चार मैच का देखिए, जो मतलब five six seven sorry five six eight में यहाँ पर अबंडन हो गए हैं। उस उसके अलावा जो चार मैच यहाँ पर खेला गया है, चारों के चार यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता। लेकिन जो पहला दो मुकाबला हुआ है यहाँ पर, वो डाकवर्थ लुइस के नियम पर यहाँ पर जीता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर स्नोफॉल आते हैं, ओवर कट जाते हैं, पाँच ओवर या छः ओवर के मैच होता है, तो वहाँ पर आपको इन्वेस्ट करने का मतलब कोई फ़ायदा ही नहीं होता है। पूरा मैच नहीं होता है टी टेन पर, तो वहाँ पर इन्वेस्ट करके मतलब पूरा ही वेस्ट जाता है मेरे हिसाब से। तो ये कंडीशन रहने वाला है पिच का और साथ में वेदर भी। देखिए यहाँ पर बी एस की प्रॉब्लम पिक्स क्या रहने वाला है, एक बार देख लीजिए। विद प्लेयर स्टैट जो रिसेंट स्टैट हमने निकाला है वो देखिए। एम ताइब यहाँ पर ए पटेल के साथ ओपनिंग करने वाले हैं। एम ताइब का स्कोर देख लीजिए, लास्ट में दो रन बनाकर आ रहा है। ए पटेल का कोई अच्छा खास परफॉर्मेंस नहीं है। नंबर थ्री पर यहाँ पर बात करेंगे जे गुल, लास्ट मैच में चार रन बनाया है। आई काजस की कैप्टनसी कर रहा है लेकिन अच्छा फॉर्म पर नहीं है। एम फैज की बात करें, दो मैचों में ही अच्छा खेला, उन्नीस रन पंद्रह रन। अच्छा हमने ये क्यों बोला, देखिए पाँच ओवर पर एक बैट्समैन अगर उन्नीस रन बना रहा है, पंद्रह रन बना रहा है, तो आपके टीम पर ये बहुत ही बड़ी इफेक्ट रखता है, वो उन्नीस रन या पंद्रह रन, क्योंकि कम ओवर की मैचों में आपके लिए पॉइंट्स भी कम आएंगे, तो वहाँ पर एक उन्नीस रन की इनिंग्स से पंद्रह रन की इनिंग्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और साथ में यहाँ पर देखिए लास्ट मैच में एक विकेट भी निकाला है, तो इसलिए ये प्लेयर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बात करें नंबर सिक्स की, यहाँ पर ओ मालिक रहने वाले हैं, ग्यारह रन के साथ साथ यहाँ पर एक विकेट निकाला है लास्ट मैचों में। डी पटेल विकेट कीपर सेक्शन में आपको मिल जाएंगे, लास्ट मैच में तीन रन किया है। डब्ल्यू खान की बात करें, लास्ट मैच में चार विकेट निकाला है, बहुत ही बढ़िया चॉइस रहने वाला है आपके लिए। उसके बाद नंबर नौ पर यहाँ पर देखिए ए खान, लास्ट दो मैचों में पाँच रन और एक रन, साथ में एक विकेट निकाला है। ए अहमद की बात करें, तीन रन सात रन, उसके साथ साथ दो मैचों में एक एक करके दो विकेट निकाला है। एस खान की बात करें, यहाँ पर ग्यारह नंबर पर आएंगे, लास्ट मैच में ग्यारह रन बनाकर आ रहा है। तो देखिए यहाँ से कौन कौन से प्लेयर आपके टीम पर रहने वाले हैं, एक बार देख लीजिए। एम फयाज, ओ मालिक, डब्ल्यू खान, ए खान, ए अहमद एल, साथ में यहाँ पर एम तैयब। तो ये जो छः प्लेयर्स का नाम हमने अभी बताया आपके लिए स्मॉल लीग पर मस्ट पिक होना चाहिए। आप चाहे तो बाकी प्लेयर्स के साथ ग्रैंड लीग्स पर रिस्की टीम पर जा, जा सकते हो, जैसे कि एस खान, जे गुल, आई काजस्की और ए पटेल, जो चार प्लेयर्स हैं यहाँ पर। साथ में यहाँ पर डी पटेल को विकेट कीपिंग सेक्शन में अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप ट्राई कर सकते हो, नहीं तो बिल्कुल सेफ जाइए। यहाँ पर पी एल ओ की प्रॉब्लम की बात करें, यहाँ पर एस हुसैन जो कि आपके लिए कैप्टनसी के एक बेहतरीन चॉइस बन सकते हैं। दोनों मैचों में यहाँ पर सैंतीस रन और छत्तीस रन बनाया है। नंबर दो पर यहाँ पर आएंगे, ओपनिंग करेंगे एस हुसैन के साथ एम सुफियान। एस हुसैन को आपको विकेट कीपिंग सेक्शन पर मिलेंगे, ये कैप्टन भी है अपनी टीम का। एम सुफियान का यहाँ पर देखिए लास्ट दो मैचों में नौ रन सत्ताईस रन बनाया है। ए खान की बात करें, एक रन उन्नीस रन, साथ में एक एक करके दो विकेट निकला है, आपके लिए बहुत बढ़िया चॉइस बन सकता है स्मॉल लीग पर। आर मखदूमी देखिए लास्ट मैच में तेईस रन बनाया है।
एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है आपके लिए। जे अबिदी, जेड अबिदी अच्छा फॉर्म पर नहीं है, आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। के एस सी कुमार की बात करें, हर मैच में विकेट निकल रहा है, एक विकेट दो विकेट, आप देखिए दो मैचों में तीन विकेट निकाला है। ए नवेद यहाँ पर अच्छा कुछ नहीं कर रहा है तो इसलिए आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। पी आचार्य की बात करें, दो मैच में लगातार दो दो चार विकेट निकाला है total. M Uzair last match में एक विकेट, एफ रहमान भी लास्ट मैच में एक विकेट निकल कर आ रहा है। उसके साथ यहाँ पर देखिए आर सरदार जो कि ग्यारह नंबर पर आपको देखने को मिलेंगे, अच्छा खासा कुछ नहीं कर रहा, तो इसलिए यहाँ पर देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर मस्ट पिक रहना चाहिए। ए हुसैन हो गए, एम सुफियान हो गए, ए खान हो गए, आर मखदूमी भी है, के श्री कुमार भी है, उसके साथ पी आचार्य भी है। आप चाहे एम उजैर और एफ रहमान में से कोई एक को ट्राई कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो इनको ग्रैंड लीग्स पर कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, क्योंकि क्योंकि इन दोनों प्लेयर को दो दो ओवर करके बॉलिंग मिल रहा है, तो इसलिए ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन बन सकते हैं ग्रैंड लीग्स पर। चलते हैं स्मॉल लीग का जो कि बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन चॉइस रहने वाला है। देखिए Saim Hussain wicket keeping option में आपको मिल जाएंगे, उसके साथ वालिद खान, आगुल अहमद, सलमान खान। तो ये चार प्लेयर्स को आप ऑब्वियसली स्मॉल लीग पर एज ए सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन पर ट्राई कर सकते हो। इसको आप ग्रैंड लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। तभी जाकर आपको क्या करना पड़ेगा, जो ग्रैंड लीग पिक्स का ये चार प्लेयर्स है देख लीजिए, फयाज मोहम्मद, उजैर वान, मोहम्मद उजैर वान, वालिद खान, ये तो यहाँ पर भी है, तो ये बहुत ही अच्छे प्लेयर्स है, इसलिए ग्रैंड लीग्स में भी हमने इनको लिख के रखा है। इवैलो काजस की है जो कि अपनी टीम का कैप्टन है, अब दी ऑर्डर बैटिंग कर रहा है, तो इसलिए ऑप्शन तो अच्छा है लेकिन स्मॉल लीग के लिए अच्छा नहीं है। ग्रैंड लीग्स पर आप इनको रिस्क लेके पिक कर सकते हो। तभी जाकर अगर इन चार ऑप्शन के साथ आप बिल्कुल सेफ ऑप्शन के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन जा रहे हो तो वहाँ पर अगर आप एक दो प्लेयर्स को रिस्की ट्राई करो तो आपके लिए पाँच पिक हो सकता है, आपको वन साइडेड विन करवा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं हमारे लिए अभी के लिए जो डेमो टीम हम बना के रखेंगे तो वो कैसे रहने वाला है। फाइनल टीम के लिए आपको बिल्कुल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, वहाँ पर हमने फाइनल टीम दे देते हैं। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं हमारा जो अभी के लिए डेमो टीम कैसा रहने वाला है, एक बार देख लेते हैं। विकेट कीपिंग ऑप्शन आपको मिल जाएंगे यहाँ पर S Hussain, D Patel, R Makhdumi. तो यहाँ से आर मखदूमी को आप नो डाउट ग्रैंड लीग्स पर ट्राई कीजिए। स्मॉल लीग पर आपको थोड़ा रिस्क लेना पसंद है तो इसको ट्राई कीजिए, क्योंकि वन डाउन बैटिंग करने आ रहा है तो इसलिए बेहतरीन ऑप्शन हो सकते हैं। लेकिन फिलहाल हमारे टीम पर रहने वाले एस हुसैन जो कि बिल्कुल सेफ है। देखिए इसको नब्बे परसेंट से ज़्यादा लोग पिक कर रहा है, तो इसलिए ये बिल्कुल हमारे लिए सेफ ऑप्शन रहने वाला है। बैटिंग ऑप्शन एक बार देख लीजिए, एम सुफियान, जे गुल और एम मोहम्मद, जो तीन बेस्ट ऑप्शन है उनको हमने पिक कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर जेड आबिदी को पिक कर सकते हो, ए खान और ए नवेद, इन तीनों के साथ ग्रैंड लीग्स पर जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में चलिए वहाँ पर देखेंगे आप, यहाँ पर एस खान है, ए अहमद है और यहाँ से हम पिक करने वाले हैं आई काजस को, क्योंकि देखिए थोड़ा रिस्क के साथ जा रहा हूँ। आई काजस के अपनी टीम का कैप्टन है, वन बैटिंग करने आ रहा है तो शायद इस मैच में अच्छा कर जाए। बाकी तो यहाँ पर केट ऐसा नहीं खेल रहा है। एम तायु की बात करें ग्रैंड लीग्स पर आपके लिए अच्छा पिक रहने वाला है। यहाँ पर ए खान एक ग्रैंड लीग्स का बहुत ही बढ़िया पिक रहने वाला है। अगर दो ओवर करके बॉलिंग मिले इनको तो ये आपके लिए ग्रैंड लीग्स पर अच्छा कर सकते हैं। चलिए बॉलिंग ऑप्शन की तरफ, तो यहाँ पर हमारी टीम पर रहने वाला है पी आचार्य, ओ मालिक, डब्ल्यू खान और यहाँ से के श्री कुमार। देखिए के श्री कुमार को लोगों ने इग्नोर कर रहा है क्योंकि देखिए लास्ट मैच अबंडन हो गया है, इसकी जो पॉइंट्स अपडेट नहीं है तो इसलिए लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि ये खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। यहाँ पर प्लेड लास्ट मैच ये वाला भी नहीं दिख रहा है, तो इसलिए लोगों को मतलब कन्फ्यूज हो गया है लोगों ने कि इसको पिक करिए या ना करें। लेकिन फिलहाल ये हमारे टीम पर रहने वाले हैं। आप चाहे तो यहाँ से और जो ऑप्शन आपके पास है, ए पटेल है, एफ रहमान है और ए मुजैर है, तो इन तीन प्लेयर्स को आप बिल्कुल रोटेशन करते हुए ग्रैंड लीग्स पर ट्राई कीजिएगा। चलते हैं यहाँ पर कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी ऑप्शन की तरफ। ए हुसैन कैप्टन रहेगा हमारा और साथ में यहाँ पर वाइस कैप्टन रहने वाला है, देख लीजिए एस खान। इनको तीस परसेंट लोगों ने कैप्टन बना रखा है और इनको सोलह परसेंट और साथ में देखिए तेरह परसेंट वाइस कैप्टन भी बनाया है। लेकिन फिलहाल मेरे हिसाब से मेरे टीम पर एस हुसैन कैप्टन और एस खान वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। एक बार सेव करके आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ, देख लीजिए। फिलहाल हमारे टीम पर है S Hussain, F Mohammad, J Gul, M Sufiyan, S Khan, I Kajaski, A Ahmad L, K C Kumar, P Acharya, W Khan और ओ मालिक। यहाँ पर आप कौन कौन से ऑप्शन को एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो वो देख लीजिए ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग पर। F Mohammad, J Gul, M Sufiyan, S Khan, I Kajaski, A Ahmad L, K Shri Kumar, P Acharya, Walid Khan और ओ मलिक। ये तो हो गए हमारी जो मतलब डेमो टीम उसकी बात। लेकिन यहाँ पर आप एक बार ध्यान से देखो, काजास्की है, के श्री कुमार है, अहमद एल है और एफ मोहम्मद है। तो ये चार प्लेयर्स को आप बिल्कुल कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी ऑप्शन पर ट्राई कर सकते हो, कहाँ पर, ग्रैंड लीग्स पर। लेकिन आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन कांस्टेंट रखना पड़ेगा और आप इसको रोटेशन पर ट्राई कर सकते हो, नहीं तो इनको आप अगर कैप्टन वाइस कैप्टन बना, बना सकते हो तो तब आप जाकर आपको एस खान और एस हुसैन में से मतलब इस प्लेयर को आप नॉर्मल सी पिक कर सकते हो। क्योंकि देखिए अगर आप सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन को छोड़ रहे हो तभी जाकर आपको मतलब बहुत ही बड़ा रिस्क हो जा रहा है। क्योंकि देखिए अगर इनमें से कोई भी प्लेयर फ्लॉप हो जाए तब जाकर कौन पॉइंट्स देगा आपको, तो ये वाला प्लेयर्स आपको तभी पॉइंट दे सकते हैं, आपको मतलब थोड़ा बहुत रिटर्न आ सकते हैं। लेकिन आप मेरे हिसाब से आपको इन्होंने इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना के इस प्लेयर के साथ रोटेशन पर जाना चाहिए। तो देखिए ये फिलहाल रहेगा हमारा डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। तो अभी तक इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ यहाँ पर बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस को आप पहले देख सकें। चलिए वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। अच्छा सा टीम बनाए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best.